जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम लोग बिहार पुलिस की नई भर्ती के लिए लूसेंट बुक से प्रैक्टिस सेट को कर रहे थे, जिसमें से आपका तीन प्रैक्टिस सेट हो चुका है। तो आज आपका चौथा प्रैक्टिस सेट चलेगा। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए इसी के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 148 में, अनुच्छेद 13 में, अनुच्छेद 23 में या फिर डी अनुच्छेद 90 में। आप लोगों को आंसर करने के लिए लाइव चैट का ऑप्शन दिया गया है। अगर किसी भी प्रश्न का आंसर पता है तो आप लोग लाइव चैट में अपना अपना आंसर जरूर करेंगे। तो देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में, तो इसका सही जवाब हो जाएगा अनुच्छेद 148 में भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में बताया गया है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा जो परीक्षक है इसकी नियुक्ति कौन करते हैं, तो इसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि वर्तमान समय में भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है। दूसरा प्रश्न है, यूएस ओपन किस खेल से संबंधित है? चलिए आंसर करते जाएंगे, बिल्कुल टॉप लेवल के प्रश्न है। टाइम्स अप। तो देखिए, यूएस ओपन जो है ये टेनिस खेल से संबंधित है। तो सी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। तीसरा प्रश्न है, कंबोडिया देश की मुद्रा का नाम क्या है? चलिए आंसर करते जाएंगे और प्रत्येक स्टूडेंट को लाइव चैट में अपना अपना आंसर देना है। तो देखिए, कंबोडिया देश की मुद्रा का नाम क्या है? इसका सही जवाब जो भी बच्चे सी ऑप्शन दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, रियल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रग्बी खेल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? फटाफट से आप सभी आंसर करते जाएंगे। Times up. तो देखिए, रग्बी खेल के प्रत्येक पक्ष में पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आपसे पूछ सकता है कि हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो इसमें ग्यारह होते हैं। क्रिकेट में कितने होते हैं, तो इसमें भी ग्यारह होते हैं। फुटबॉल में कितने होते हैं, तो इसमें भी ग्यारह होते हैं, ध्यान रखना है। कबड्डी में सात होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान योजना को कब शुरू किया था?
चलिए, और अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आता है तो सभी लोग सेशन को लाइक करें। तो देखिए, केंद्र सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान योजना को 2 अक्टूबर 2014 में शुरू किया था। तो फर्स्ट ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संगम साहित्य की रचना किस भाषा में की गई है? Time's up. तो देखिए, संगम साहित्य की रचना जो है ये तमिल भाषा में की गई है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? सोच समझ का आंसर करना है। और अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको 100% रिप्लाई मिलेगा। तो देखिए, किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? तो जहांगीर का मकबरा भारत में नहीं है। बी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, ध्यान रखना है। आपसे पूछ सकता है कि शेरशाह का मकबरा कहाँ है, ये बिहार से संबंधित प्रश्न है, इसलिए इसको ध्यान रखना है। तो देखिए, शेरशाह का मकबरा जो है ये बिहार के सासाराम में स्थित है, इसको खासकर ध्यान रखना है। अकबर को याद रखना है। देखिए, अकबर से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है कि दीन ए इलाही धर्म को किसने चलाया था? तो अकबर ने चलाया था। कब चलाया था? तो पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में। इन सभी फैक्ट को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम गोलमेज सम्मेलन किसके कार्यकाल में हुए थे? ये प्रश्न आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। तो देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ था, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ था और तीसरा गोलमेज सम्मेलन जो है ये 1932 में हुआ था। और प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो है ये हुआ था लॉर्ड इरविन के शासनकाल में। फर्स्ट ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। और तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले कौन थे, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। इसका आंसर आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। संविधान का कौन सा आर्टिकल धन विधेयक से संबंधित है? Time's up. तो देखिए, संविधान का आर्टिकल 110 जो है ये धन विधेयक से संबंधित है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आर्टिकल 280 भी पूछा जाता है, ये वित्त आयोग से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्र सरकार ने मेक इन इंडिया योजना को कब शुरू किया था?
चलिए तो देखिए, केंद्र सरकार ने मेक इन इंडिया योजना को 25 सितंबर 2014 को शुरू किया था। तो डी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कवि बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? Time's up. तो देखिए, कवि बिहारी जो है ये राजा जयसिंह के दरबारी कवि थे। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय के बारे में बताया गया है? और फ्रेंड्स, सेशन के एंड में आप लोग अपना अपना स्कोर जरूर देंगे कि आप लोगों ने कितने प्रश्नों के सही सही जवाब दिए हैं। तो देखिए, संविधान के किस आर्टिकल में राज्यों के लिए उच्च न्यायालय के बारे में बताया गया है? तो आर्टिकल 214 में सी ऑप्शन बिल्कुल संबंध सही जवाब है। और आपको यहाँ से याद रखना है, पटना उच्च न्यायालय पूछा जाता है एग्जाम में कि पटना हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी, तो 1916 ईस्वी में, इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वियतनाम का एकीकरण किस वर्ष हुआ था? चलिए आंसर बताएंगे। बहुत ही शानदार प्रश्न है, वियतनाम का एकीकरण किस वर्ष हुआ था? तो देखिए, वियतनाम का एकीकरण जो है ये वर्ष उन्नीस सौ, सन 1976 में हुआ था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। महाभारत का फारसी अनुवाद किसने किया था? चलिए तो देखिए, सबसे पहले आपको याद रखना है महाभारत के रचयिता कौन है, तो महाभारत के रचयिता वेद व्यास है, याद रखना है। और महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो बंदायूनी ने। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? चलिए तो देखिए, विश्व हेपेटाइटिस दिवस जो है ये 28 जुलाई को मनाया जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू किया था? तो देखिए, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री जनधन योजना को 28 अगस्त 2014 में शुरू किया था। कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? Time's up. तो देखिए, कावेरी नदी का उद्गम स्थल जो है ये ब्रह्मगिरी की पहाड़ी है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नर्मदा नदी का उद्गम स्थल पूछा जाता है तो अमरकंटक है, ध्यान रखना है। प्राचीन सांख्य दर्शन के रचनाकार कौन थे?
और देखिए, जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, फटाफट से सभी लोग सेशन को लाइक करें। तो प्राचीन सांख्य दर्शन के रचनाकार कौन थे? इसका सही जवाब जो ये बच्चे बी को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, कपिल मुनि थे। दिल्ली हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी? चलिए तो देखिए, दिल्ली हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश जो है ये गोरला रोहिणी बनी। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, गोरला इस तरह से होगा, गोरला रोहिणी ध्यान रखना है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किस नदी को कहा जाता है? फटाफट से आप सभी आंसर करते जाएंगे। तो देखिए, विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी जो है किस नदी को बोला जाता है? तो वांगो नदी को, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। कोसी नदी को याद रखना है, इसे बिहार का शोक बोला जाता है। महात्मा बुद्ध ने किसके शासनकाल में निर्वाण प्राप्त किया था? फटाफट से आप सभी आंसर करते जाएंगे। टाइम्स अप। तो देखिए, महात्मा बुद्ध ने अजातशत्रु के शासनकाल में निर्वाण प्राप्त किया था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। निर्वाण यानी कि महापरिनिर्वाण जो है ये महात्मा बुद्ध की मृत्यु को बोला जाता है। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो बोधगया में, ध्यान रखना है। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा का सेनापति कौन था? चलिए तो देखिए, आपको यहाँ से याद रखना है, पानीपत का प्रथम युद्ध जो है ये 1526 ईस्वी में होता है, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। उसके बाद बाबर ने मुगल वंश की नींव रखी थी। पानीपत पानीपत का जो दूसरा युद्ध है ये 1556 ईस्वी में हुआ था। पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था 1761 ईस्वी में। और इस लड़ाई में मराठा का सेनापति कौन था? तो सदाशिव राव भाऊ था। बी ऑप्शन सही जवाब है। संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है? चलिए इस प्रश्न का आंसर किसी को गलत नहीं करना है। अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि वित्त आयोग के बारे में किस आर्टिकल में बताया गया है, तो आर्टिकल 280 में जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। काला शीशा किसे कहा जाता है?
चलिए आंसर बताएंगे, काला सीसा किसे कहा जाता है? तो ग्रेफाइट को काला सीसा कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। देखिए कोयला से भी संबंधित प्रश्न पूछा जाता है कि कोयला में सबसे उच्चतम कोटि का जो कोयला होता है वो कौन सा होता है? तो एंथ्रासाइट जो है सबसे उच्चतम प्रकार का कोयला है और पीट जो है सबसे लो क्वालिटी का कोयला है। चौरी चौरा कांड किस वायसराय के कार्यकाल की घटना है? चलिए तो देखिए चौरी चौरा कांड जो घटित हुआ था ये 4 फरवरी 1922 को हुआ था और ये किस वायसराय के कार्यकाल की घटना है? तो लॉर्ड रीडिंग, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा क्या थी? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा आप सभी जानते हैं फारसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेनेजुएला के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए वेनेजुएला के घास के मैदान को लानोज बोला जाता है। सी ऑप्शन जे जो भी बच्चे दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। कौन सी ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रण करता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। कौन सी ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रण करता है? तो इस प्रश्न का सही जवाब जो भी बच्चे बी ऑप्शन दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, एड्रिनल ग्रंथि हो जाएगा। देखिए यहाँ से संबंधित आपको दो प्रश्न बताते हैं, जैसे कि आपसे पूछ सकता है रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने किया था? तो विलियम हार्वे ने। ब्लड ग्रुप का खोज पूछ सकता है तो कार्ल लैंडस्टीनर ने। दो प्रश्नों को ध्यान रखना है। राष्ट्रकूट की राजधानी कहाँ थी? और देखिए आपको प्रश्न के साथ जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बताते हैं, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग उसे कॉपी में नोट डाउन जरूर कीजिए। तो राष्ट्रकूट की राजधानी कहाँ थी? बहुत ही इजी प्रश्न है, मान्यखेट। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष 29 जुलाई को मनाया जाता है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आपको यहाँ से और प्रश्न याद रखने हैं, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब होती है ये भी पूछा जाता है, तो 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत होती है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पूछा जाता है तो ये 1972 का है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पूछा जाता है तो 1986 का है। इन सभी को ध्यान रखना है। भारत में कहवा का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है?
चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए भारत में कहवा का सबसे अधिक उत्पादन जो है ये कर्नाटक राज्य में होता है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। कर्नाटक की राजधानी कहाँ है? बेंगलुरु है और बेंगलुरु को सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है। हाइड्रोलिक ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? चलिए तो देखिए हाइड्रोलिक ब्रेक जो है ये पास्कल के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? चलिए तो देखिए भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह जो है ये मुंबई बंदरगाह है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन के बारे में बताया गया है? चलिए तो देखिए ये बताया गया है आर्टिकल 340 में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से लिया गया है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। तो देखिए राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया जो है इसे अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है। तो जो ही बच्चे लाइव चैट में ऑप्शन ए को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। और इसके बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा कितना है? तो 35 वर्ष है, ध्यान रखना है। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए 30 वर्ष, राष्ट्रपति हो गया, राज्यपाल हो गया, इन सभी के लिए 35 वर्ष है, ध्यान रखना है। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए फूलों की घाटी जो है आप सभी जानते हैं ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। सिलिकॉन वैली के नाम से कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु को जाना जाता है। ए सेकुलर एजेंडा पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए ए सेकुलर एजेंडा पुस्तक के लेखक जो है ये अरुण शौरी है। केंद्र सरकार ने ग्रामीण उजाला योजना को कब शुरू किया था? चलिए तो देखिए केंद्र सरकार ने ग्रामीण उजाला योजना को 1 मई 2015 को शुरू किया था। बी ऑप्शन सही जवाब है। एक वर्ष में संसद की कम से कम कितनी बार बैठक होनी चाहिए?
चलिए आंसर बताएंगे। टाइम्स अप। तो देखिए एक वर्ष में संसद की कम से कम दो बार बैठक होनी चाहिए। बी ऑप्शन सही जवाब है। लास्ट क्वेश्चन, भारतीय समाज सेवक यानी कि सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी, इसकी स्थापना किसने किया था? चलिए तो देखिए आपका टाइम खत्म होता है। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 ईस्वी में गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा किया जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। गोपाल कृष्ण गोखले ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स आज के प्रैक्टिस सेट में हम लोगों ने 40 प्रश्नों को कवर किया। इसी के साथ आज का प्रैक्टिस सेट यहीं पर समाप्त होता है।